Hello my dear friends, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आप सभी लोगों का rpsc adda के यूट्यूब चैनल पर। And this side doctor Rajat Khandelwal, मैं आप सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं स्वागत करता हूं उन सभी विद्यार्थियों का जो हरियाणा से हैं और जो तैयारी कर रहे हैं pgt commerce की, जिनको बनना है इस बार फर्स्ट ग्रेड लेक्चरार और जो पढ़ाना चाहते हैं स्कूल के अंदर इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ वाले विद्यार्थियों को, उन सभी विद्यार्थियों का मेरा बहुत बहुत सम्मान है। उन सभी विद्यार्थियों का मेरी तरफ से बहुत बहुत स्वागत है। गाइस, आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि आज की जो हमारी क्लास है ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है उन विद्यार्थियों के लिए जो हरियाणा से है और pgt commerce की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि मैं आप लोगों का जो संपूर्ण सिलेबस है अकाउंटेंसी का, उसके चैप्टर वाइज आप लोगों को MCQs करा रहा हूं। पर लेकिन इस क्लास को अच्छी तरीके से समझने के लिए, इस क्लास की शुरुआत करने से पहले मैं आप सभी लोगों को कुछ जानकारी देना चाहता हूं और वो जानकारी आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो सबसे पहले मैं आप सभी स्टूडेंट्स को मेरे बारे में कुछ बताता हूं। एक छोटा सा इंट्रो मैं आपको मेरे बारे में देना चाहूंगा। My self doctor Rajat Khandelwal, और मैंने कंप्लीट किया है एमकॉम, साथ में मैंने करी है पीएचडी, वो भी कॉमर्स के अंदर। थर्टीन प्लस मेरा टीचिंग एक्सपीरियंस है और अब तक मैं एक लाख से भी ज्यादा विद्यार्थियों को ऑनलाइन और ऑफलाइन मिलाकर पढ़ा चुका हूं। अगर आप लोग हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो उसके लिए आपको दो बातों का बेहद ध्यान रखना है। बात नंबर एक, जिस चैनल पर अभी आप हो, जिस चैनल पर अभी आप क्लास देख रहे हो, उस चैनल को भगवान का नाम लेकर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए। उसका रीजन ये है कि rpsc adda पूरे भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कॉमर्स के क्षेत्र में जितनी भी सरकारी वैकेंसी निकलती है उसकी प्रिपरेशन कराता है। तो ये चैनल सब्सक्राइब करने में आपको एक परसेंट भी नुकसान नहीं होगा, ये मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं। सेकंड बात मैं आपको बताना चाहूंगा और वो ये है कि अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन करें। अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करेंगे तो उससे आपको क्या बेनिफिट मिलने वाला है, उससे आपको बेनिफिट ये मिलेगा कि जो क्लास हम लोग यहाँ पर लेते हैं ना, उसका लिंक हम आपको टेलीग्राम पर देते हैं। इसके अलावा जिस PDF का मैं इस्तेमाल करता हूं वो PDF आप लोगों को टेलीग्राम पर मिलती है। और इसके साथ साथ और इसके साथ साथ कोई महत्वपूर्ण सूचना अगर हमको आपको देनी है तो उसके लिए भी हमारे पास आपके साथ जुड़े रहने का एक ही माध्यम है, वो है टेलीग्राम ग्रुप। इसी के साथ हम लोग आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात ये भी बताना चाहते हैं कि अगर आप लोगों ने देखो मन तो बना लिया, सर मन बना लिया है कि हमको तैयारी करनी है और हमको तो भाई सरकारी नौकरी को हासिल करना है, कंफ्यूज है सर कहां से प्रिपरेशन करें, कौन हमको हमारे सारे कंटेंट को प्रोवाइड करवाएगा, कौन हमें हमारे चैप्टर्स के बाद में MCQs देगा, कौन हमको नोट्स देगा, कौन हमको क्लासेस देगा, कैस कौन है ऐसा प्लेटफॉर्म, कोई है क्या? बिल्कुल है, rpsc adda.
rpsc adda ने अपनी एप्लीकेशन पर आप लोगों के लिए एक स्पेसिफिक कोर्स बनाया है जिसके अंदर आपको कंप्लीट सिलेबस हम कराएंगे, इंग्लिश और हिंदी माध्यम में आपको नोट्स देंगे, इंग्लिश और हिंदी माध्यम में आपको क्वेश्चन बैंक देंगे, वो भी विद आंसर। और इसके साथ साथ आपको ये जो कोर्स मिलने वाला है ना, ये बहुत ही रीजनेबल प्राइस पे मिलने वाला है, जो कि है वन फोर डबल नाइन। नया साल है और न्यू प्रिपरेशन ईयर है, इसकी जो मेन लागत है वो थ्री ट्रिपल नाइन है, पर लेकिन अभी आप लोगों को हैवी डिस्काउंटेड रेट पे मिल रहा है और इसका कीमत आपको अदा करनी है वन फोर डबल नाइन। तो आज ही आप अपना मोबाइल उठाएं, वन फोर डबल नाइन में ये कोर्स ले और अपने सपनों को पूरा करने के लिए पहली सीढ़ी को स्टार्ट कर दे। इसी के साथ मैं आपको एक लास्ट बात और बोलना चाहूंगा, चिंता मत करो, क्वेश्चन भी कराऊंगा, पर कुछ बातें होती है जो कहनी पड़ती है और हमारे पास में कहने के लिए एक ही माध्यम है, वो है यूट्यूब। तो लास्ट एंड फाइनल बात मैं ये बोलना चाह रहा हूं, आप में से कई ऐसे विद्यार्थी होंगे जिन लोगों को अकाउंट्स आती है, जिन लोगों को हो सकता है बिजनेस आती हो, जिन लोगों को हो सकता है इकोनॉमिक्स आता है, उनको डिटेल नहीं करनी, उन्हें तो केवल प्रैक्टिस करनी है। उनको प्रैक्टिस करने के लिए क्वेश्चंस चाहिए, तो उसके लिए भी आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हम है ना आपके साथ, कहा था ना मैंने, हम हैं आपके साथ। हम लोगों ने क्या किया है, chapter wise, subject wise question series तैयार करी है। अगर आप लोगों को अकाउंट्स के थाउजेंड से भी अधिक एमसीक्यूज चाहिए तो आप हमारा ये वाला कोर्स परचेस कर लो, इसमें केवल क्वेश्चन से क्वेश्चन मिलेंगे। और ये कोर्स मात्र और मात्र बताऊं कितने रुपए का है, एक डेयरी मिल्क की कीमत के बराबर, जो कि है निन्यानवे रुपए में। नाइनटी नाइन रुपीस के अंदर आपको थाउजेंड से भी ज्यादा सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चंस मिलने वाले हैं और इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको कहीं पर भी नहीं मिलने वाली है। तो है ना बहुत काम की बात। चलिए गाइस, तो करते हैं हम लोग हमारी आज की इस क्लास की शुरुआत और मैं आपको कराऊंगा आज हमारे इस चैप्टर के एमसीक्यूज। तैयार रहिएगा और हाँ, साथ के साथ कमेंट करते रहिएगा, क्योंकि टू वे कम्युनिकेशन होगा ना तो पढ़ाने और पढ़ने का मजा ही कुछ और होता है। तो करते हैं हम स्टार्ट आज की इस क्लास को। तो चैप्टर का नाम आप सभी को पता है, Final Accounts With Adjustments. मैंने इससे पहले जो चैप्टर आपको कराया उसका नाम था फाइनल अकाउंट विदाउट एडजस्टमेंट, और आज मैं आपको यहां पर जो करा रहा हूं उसका नाम है फाइनल अकाउंट विथ एडजस्टमेंट। तो हम लोग फाइनल अकाउंट विथ एडजस्टमेंट के क्वेश्चंस आज यहां पर करने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने स्क्रीन पर ये रहा, सभी लोग ध्यान से देखिएगा। और अगर आपको क्वेश्चन में लग रहा है कि यार इसका आंसर ये होना चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताएं। जो बच्चे रिकॉर्डेड देख रहे हैं ना वो भी कमेंट में आंसर लिखें, ताकि आपको ऐसा लगे कि यार आप टेस्ट दे रहे हो। मतलब मेरी क्लास है ना उन बच्चों के लिए भी उपयोगी है जिनको आधे घंटे के अंदर तकरीबन पंद्रह से बीस क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है। इसीलिए मेरे सेशन बहुत छोटे होते हैं और उसमें मेरी कोशिश रहती है कि ज्यादा नहीं पंद्रह से बीस क्वेश्चन मैं आप लोगों को कवर कराकर जाऊं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने स्क्रीन पर ये रहा, सभी लोग सामने देखेंगे फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो फर्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि adjustment given are recorded once in trading and PNL account and again in balance sheet, it is so because of. बच्चों एडजस्टमेंट जो अगर आपको गिवन है उसको अपन रिकॉर्ड करते हैं ट्रेडिंग और पीएनएल अकाउंट में और साथ में बैलेंस शीट में। क्यों? मैचिंग प्रिंसिपल फॉलो कर रहे हैं इसलिए, ड्यूल एस्पेक्ट प्रिंसिपल फॉलो कर रहे हैं इसलिए, अक्रूअल कॉन्सेप्ट को फॉलो कर रहे हैं इसलिए, या मैटेरियलिटी प्रिंसिपल को फॉलो कर रहे हैं इसलिए। मैं आपको ये बोलना चाह रहा हूं कि जो एडजस्टमेंट आपको गिवन होता है, जो एडजस्टमेंट अपने को गिवन होते हैं, हम उसको ट्रेडिंग पीएनएल में और साथ में बैलेंस शीट में दिखाते हैं। उसके पीछे का रीजन क्या है? उसके पीछे का रीजन ये है कि हम मिलान की अवधारणा के पालन कर रहे हैं, या उसके पीछे का रीजन ये है कि हम दोहरा लेखा प्रणाली का पालन कर रहे हैं, या उसके पीछे का रीजन ये है कि हम उपार्जन की अवधारणा का पालन कर रहे हैं, या उसके पीछे का रीजन ये है कि हम मान के चलिएगा सार्थक के सिद्धांत की पालना कर रहे हैं। किसकी पालना कर रहे हैं हम, किसको फॉलो कर रहे हैं? तो गाइज मैं आपको बताता हूं, देखो जो एडजस्टमेंट्स होते हैं ना, जो समायोजन होते हैं, इसका मतलब इसको हमने कहीं पर भी रिकॉर्ड नहीं किया, इसकी कहीं पर भी जर्नल एंट्री नहीं हुई। तो एडजस्टमेंट की हमने कोई जर्नल एंट्री नहीं करी, तो हम जर्नल एंट्री करेंगे। तो जब अपन जर्नल एंट्री करेंगे तो उसमें दो एस्पेक्ट पर इफेक्ट पड़ेगा, मतलब दो एस्पेक्ट पर इफेक्ट पड़ेगा, एक तो डेबिट एस्पेक्ट और एक होता है क्रेडिट एस्पेक्ट। दो पक्षों पर प्रभाव पड़ेगा। तो अगर किसी एंट्री के दो पक्ष है तो उसे अंतिम खातों में भी दो जगह लिखना है ना, तो या तो ट्रेडिंग एंड पीएनएल अकाउंट या फिर बैलेंस शीट। तो इसका जो आंसर होगा, इसका जो उत्तर होगा वो होगा हमारा ड्यूअल एस्पेक्ट प्रिंसिपल। तो ऑप्शन बी पे आपको लॉक लगाना है। जो स्टूडेंट्स ऑप्शन बी बोल रहे हैं बिल्कुल सही है। ड्यूअल एस्पेक्ट प्रिंसिपल का मतलब हो गया दोहरा लेखा प्रणाली, ओके, दोहरा लेखा सिद्धांत। तो ड्यूअल एस्पेक्ट प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा, सभी लोग देखेंगे। Next question, expenses incurred but not yet paid are accounted because of. बच्चों एक्सपेंसेस तो इंकर्ड हो गए, मतलब एक्सपेंसेस तो कर दिए पर अभी तक उसका पेमेंट नहीं हुआ, फिर भी अपन उसकी अकाउंटिंग कर रहे हैं। किस सिद्धांत के अनुसार? हमने खर्चा कर दिया, खर्चा हो गया हमसे पर उसका भुगतान नहीं हुआ, हमने उसका पेमेंट नहीं किया। तो अगर हमने खर्चा कर दिया पर उसका पेमेंट हमने नहीं किया, फिर भी अपन उसकी अकाउंटिंग कर रहे हैं, कौन सा प्रिंसिपल हमको ये सिखाता है? तो एक ही प्रिंसिपल है जिसका नाम है उपार्जन की अवधारणा, एक्रूअल कॉन्सेप्ट। तो आपको जो आंसर लगाना है वो ऑप्शन सी पे लगाना है, एक्रूअल कॉन्सेप्ट इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा, उपार्जन की अवधारणा। अगला प्रश्न आपके सामने कि wages paid for installation of a machine is added to the cost of machine because of. बच्चों अपन ने कोई मशीन खरीदी, उस मशीन का इंस्टॉलेशन करने पर हमने मजदूरी का पेमेंट किया, वेजेस का पेमेंट किया, जिसको अपन ने मशीन की लागत का भाग माना, जिसको हमने मशीन की ही लागत का भाग माना, ऐसा हमने किस सिद्धांत के अनुसार किया? ऐसा हमने उपार्जन की अवधारणा के आधार पर किया, मिलान की अवधारणा के आधार पर किया, सार्थक की अवधारणा के आधार पर किया, या फिर हमने लागत की अवधारणा के आधार पर किया। तो लागत की अवधारणा कहती है कि अगर आप आपके व्यापार में कोई संपत्ति खरीदते हैं तो संपत्ति को खरीदने से लेकर उसे स्थापित करने में जितने भी खर्चे होते हैं उन सभी को संपत्ति की लागत का भाग मानना चाहिए। तो अगर अपन ने मशीन खरीदी है दोस्तों और उस मशीन पर अपन मजदूरी चुका रहे हैं, अगर अपन मशीन खरीद रहे हैं और उस मशीन पर अगर अपन मजदूरी चुका रहे हैं और उस वेजेस को अगर अपन ने मशीन की लागत का भाग मान लिया, इसका मतलब हम कॉस्ट कॉन्सेप्ट को फॉलो कर रहे हैं और इसी कारण से इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, prepaid insurance existing in the trial balance is show in the balance sheet in the asset side because of. बच्चों प्रीपेड इंश्योरेंस ट्रायल बैलेंस के अंदर है और इसी कारण से अपन ने बैलेंस शीट की असेट वाली साइड में शो किया। तो किस कारण से? क्योंकि हम एक्रूअल कॉन्सेप्ट को फॉलो कर रहे हैं, या अपन मैचिंग प्रिंसिपल को फॉलो कर रहे हैं, या अपन मैटेरियलिटी कॉन्सेप्ट को फॉलो कर रहे हैं, या अपन कॉस्ट प्रिंसिपल को फॉलो कर रहे हैं। तो बच्चों आउटस्टैंडिंग का, प्रीपेड का, एक्रूड का, अनर्ड का, इन सब का एडजस्टमेंट होता है जब अपन उपार्जन की अवधारणा एक्रूअल कॉन्सेप्ट को फॉलो करते हैं। तो इसका जो आंसर आएगा वो ऑप्शन ए होगा, एक्रूअल कॉन्सेप्ट। इसके कारण से प्रीपेड एक्सपेंसेस को बैलेंस शीट की असेट साइड में शो किया जाता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर बहुत प्यारा क्वेश्चन है, सभी लोग देखेंगे क्या लिखा हुआ है कि 1 फरवरी 2020 की बात है, हमने a loan of rupees 1 lakh was given to Parth at the rate 12% per annum. हमने लोन दिया है पार्थ को, 1 लाख रुपए का लोन हमने दिया 12% पर एनम पे। Interest was receive for 3 months from February to April 20। हमको इंटरेस्ट मिला 3 महीने का, और वो 3 महीने कौन से? फरवरी का मिला, मार्च का मिला और अप्रैल का मिला। अगर हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट एंड हो रहे हैं 31 मार्च 2020, तो बताओ हमको इंटरेस्ट का कितना अमाउंट एडवांस मिला। एडवांस इंटरेस्ट अपने को कैलकुलेट करना है। यहाँ पे आप लोगों से एडवांस इंटरेस्ट के बारे में पूछा जा रहा है, ठीक है। चलिए मुझे एक बात बताओ, लोन है 1 फरवरी को लिया, समझना 1 फरवरी को लोन अपन ने कितने का लिया, इसको मैं ब्लैक पेन से करूंगा ज्यादा बेस्ट रहेगा। बताओ लोन अपन ने 1 फरवरी को कितने का लिया? सर जी लोन हमने ना 1 लाख रुपए का लिया, बहुत बढ़िया। बताओ इंटरेस्ट का रेट कितना है सर? सर इंटरेस्ट का रेट तो 12% है, बहुत अच्छी बात है। चलिए कितने महीने का इंटरेस्ट अपने को मिल रहा है?
सर हमको तीन महीने का इंटरेस्ट मिल रहा है, ठीक है। अब बताओ ट्वेल्व से ट्वेल्व अपना कैंसिल होगा, जीरो से जीरो अपना कैंसिल होगा, हजार को जब अपन तीन से गुणा कर देंगे ना तो ये अपने पास में दोस्तों तीन हजार रुपए आएगा। मतलब ये तीन हजार रुपए का ब्याज अपने को मिला है जो कि तीन महीने का है। भाई वन लाख रुपीस का लोन है, ट्वेल्व परसेंट इंटरेस्ट है, तीन महीने का अपने को इंटरेस्ट मिल रहा है, मतलब तीन हजार रुपए अपने को मिल रहे हैं। तो ये जो तीन हजार रुपए अपने को मिले ये तीन महीने के हैं। तो अगर तीन हजार रुपए तीन महीने के हैं तो आप लोगों से पूछा जा रहा है कि एक महीने का ब्याज कितना होगा। सर एक महीने का ब्याज है ना एक हजार रुपए होगा। तो अप्रैल महीने का ब्याज भी अपने को मिला, तो एडवांस जो इंटरेस्ट अपने लिए रहेगा वो वन थाउजेंड रुपीज रहेगा और इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा। ऑप्शन बी पे आपको लगाना है लॉक। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आपसे पूछा है एडवांस इंटरेस्ट कितना है, तो सर एडवांस इंटरेस्ट तो अपना एक हजार रुपए है, वन थाउजेंड रुपीज है, ठीक है। Next question, indirect expenses are transfer to. Guys जितने भी हमारे इनडायरेक्ट एक्सपेंस होते हैं, अप्रत्यक्ष व्यय कहां पर ट्रांसफर होते हैं? फाइनल अकाउंट में, ट्रेडिंग में होते हैं, पीएनएल में होते हैं, बैलेंस शीट में होते हैं, पीएनएल में होते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में होते हैं। तो इसका जो आंसर होगा ना वो ऑप्शन बी होगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। जितने भी अपने इनडायरेक्ट एक्सपेंस होते हैं हम इन्हें ट्रांसफर करते हैं पीएनएल अकाउंट में। ट्रेडिंग अकाउंट में डायरेक्ट एक्सपेंस आते हैं, बैलेंस शीट में एक्सपेंस आते ही नहीं है। बताओ इनडायरेक्ट एक्सपेंस जो होते हैं वो सबके सब कौन से अकाउंट में ट्रांसफर होंगे? सारे के सारे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर होंगे। अगला question, wages and salary account is show in. बच्चों वेजेस के साथ में सैलरी गिवन है, तो वेजेस एंड सैलरी जो होता है ना ये अपना ना डायरेक्ट एक्सपेंस होता है गाइस। आप एक बार लिख लो कि वेजेस एंड सैलरी बोलो कौन सा एक्सपेंस हो गया। सर वेजेस एंड सैलरी जो हुआ ना ये हमारा डायरेक्ट एक्सपेंसेस हो गया, और अगर ये अपना डायरेक्ट एक्सपेंस हो गया ना तो अपन इसे किस अकाउंट में शो करेंगे? हम इसे ट्रेडिंग अकाउंट में शो करेंगे। तो वेजेस एंड सैलरी अपना डायरेक्ट एक्सपेंस होता है और हम इसे ट्रेडिंग अकाउंट में शो करेंगे। दैट्स वाई ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर सभी लोग देखेंगे। अब आपसे पूछा है salary and wages account is show. Salary और वेजेस कहां पे आएगा? तो सैलरी के साथ में वेजेस है तो सैलरी यहाँ पे इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। जैसे वेजेस एंड सैलरी अपना डायरेक्ट एक्सपेंस था ना, वैसे ही सैलरी एंड वेजेस हम लोगों के लिए एक तरीके से मान के चलिएगा आप इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। तो बच्चों सैलरी एंड वेजेस अगर अपना इनडायरेक्ट एक्सपेंस है तो हम इसको शो करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर। तो यहां पर आपको ऑप्शन बी पे टिक लगाना है, profit and loss account. Next question आप लोगों के सामने स्क्रीन पर ये रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप में से कोई भी विद्यार्थी ऐसा है जो मध्य प्रदेश से है, अगर आप MP TET first grade commerce की तैयारी कर रहे हैं या आप MP TET first grade economics की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप हरियाणा से हैं और pgt commerce की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप केंद्रीय विद्यालय संगठन के द्वारा pgt commerce की वैकेंसी निकली है उसकी प्रिपरेशन कर रहे हो, या केंद्रीय विद्यालय संगठन के द्वारा पीजीटी इकोनॉमिक्स की जो वांट्स निकली है उसकी प्रिपरेशन कर रहे हो और आप कंफ्यूज हो कि यार आपको कौन कोर्स कराएगा, आपको कहाँ सारा कंटेंट एक साथ मिलेगा, कौन आपके साथ हाथ पकड़ के आपको मंजिल तक पहुंचाएगा, तो उसके लिए आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। rpsc adda पूरे भारत में एकमात्र ऐसा संस्थान है जो कॉमर्स के क्षेत्र में जो सरकारी वैकेंसी आती है ना, अगर उसकी तैयारी आप करना चाहते हैं तो आप rpsc adda पे विश्वास करके आप हमारे कोर्स खरीद सकते हैं। हमने एप्लीकेशन पर आप लोगों के लिए पूरा स्पेसिफिक कोर्सेज बना रखे हैं, आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करें जिसका लिंक आपको नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ में आप लोगों को मिलेंगे रिकॉर्डेड क्लासेस, साथ में आपको इंग्लिश और हिंदी माध्यम में मिलेंगे नोट्स, आपको क्वेश्चन बैंक भी इंग्लिश और हिंदी माध्यम में मिलेगा बिल्कुल अलग, डाउट क्लियरिंग आप लोगों के सेशन रहेंगे। हम आपको क्विज के माध्यम से आपकी प्रिपरेशन और अच्छे से कराएंगे ताकि आप एग्जाम में क्वेश्चंस को देखकर कॉन्फिडेंट फील कर पाए। और उसके अलावा भी अगर आपको अधिक जानकारी प्राप्त करनी है तो आप हमारी हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके अधिक जानकारी प्राप्त करें। देन उसके बाद अगर आपका दिल कहता है ऑल इज वेल तो आप है ना हमारे कोर्स को परचेस कर लेवे, ये मैं आपको कहना चाहूंगा। कुछ बच्चे कहते हैं कि सर आपके कोर्स को परचेस कर लेंगे, इसकी क्या गारंटी है कि हमारा सिलेक्शन हो जाएगा? तो गाइज मैं आपको ये बोलना चाह रहा हूँ, गारंटी इस दुनिया में एक ही चीज की है, वो है मौत की। क्योंकि इंसान ने अगर जन्म लिया है तो उसकी मृत्यु पक्की होगी, उसकी गारंटी होती है। ये बात आप मान के चलिएगा। पास और फेल की बात अगर आप करते हैं, सिलेक्शन होना या नहीं होना वो डिपेंड आप पे करता है। हमारा काम है हम आपको कंटेंट प्रोवाइड करें, हमारा काम है हम आपको मंजिल तक पहुंचने का रास्ता बताएं, हमारा काम है कि हम आपको पूरा रोड मैप दें, पर चलना उस पर आपको है क्योंकि मंजिल आपकी है, पहुंचना आपको है। हम तो केवल आपको आपका हाथ पकड़ने को तैयार है, आप समझ रहे हो। सेकंड बात, मैं आपको ये गारंटी जरूर दे सकता हूं कि अगर आप हमसे पढ़ते हो, अगर आप हमसे पढ़ते हो ना, तो ये मान के चलना कि ऐसा क्लासेस, ऐसी कंटेंट आपको पूरे भारत में कहीं नहीं मिलेगा। ये मेरी गारंटी है। जिस तरह से हम पढ़ाते हैं उस तरह से मुझे नहीं लगता कि कोई और पढ़ाता होगा। साथ में बच्चों, अगर आप हमसे पढ़कर नहीं समझ पा रहे हो तो आपको दुनिया में कोई नहीं समझा सकता, ये मेरी गारंटी है। इस बात की गारंटी मैं आपको देता हूं, ठीक है। तो आज ही अपना मोबाइल उठाएं, इस कोर्स को खरीदें। हमारे यहाँ पे 15 से भी अधिक chartered accountant, company secretary, PhD holder और असिस्टेंट प्रोफेसर की टीम है। हर विषय के विशेषज्ञ लगे हुए हैं गाइस। हमारे यहाँ पे एक टीचर एक सब्जेक्ट ही पढ़ाता है जिसमें वो एक्सपर्ट है। हमारे यहाँ पे ऐसा नहीं होता कि एक टीचर तीन चार सब्जेक्ट लेके बैठा है। मतलब कई ऐसे चैनल आपको देखने को मिलेंगे जहाँ पे टीचर एक ही है, वन मैन आर्मी है, और वो सभी सब्जेक्ट आपको पढ़ाता है। कैसे पॉसिबल है? ये तो वही बात होगी कि एक ही डॉक्टर है, वो हड्डियों का भी इलाज कर रहा है, आंखों का भी इलाज कर रहा है, सिर दर्द का भी इलाज कर रहा है, आप सब हार्ट पेशेंट का, हार्ट पेशेंट्स का भी इलाज कर रहा है। कैसे पॉसिबल है, कैसे संभव है? मतलब इंसान के एक्सपर्टाइज तो एक दो जगह होगी ना, सभी जगह तो होगी नहीं। आई बात समझ में? फिर भी कई ऐसे चैनल है हमारे यूट्यूब पे और नो डाउट वहां पे कम्युनिटी भी है। मुझे नहीं लगता कि यार उन बच्चों का कुछ अच्छा हो रहा होगा। हाँ, जिसका चैनल है ना उनका बहुत बढ़िया हो रहा है, बल्कि जो बच्चे वहां पढ़ रहे हैं ना, मैं नहीं मानता हूँ कि उनका उनका वहां पे कुछ अच्छा हो रहा है। इसलिए आप लोग सर्च करें, एक दिन लगाएं जीवन के, और आप देखें कि यार कौन है। जैसे आप rpsc adda की बात करेंगे तो मैं आपको यहाँ पे अकाउंट्स पढ़ाता हुआ नजर आऊंगा। मैं कभी आपको है ना यहाँ पे स्टेट्स पढ़ाते हुए नहीं दिखूंगा, मैं कभी आपको यहाँ पर इकोनॉमिक्स पढ़ाते हुए नहीं दिखूंगा। इसका मतलब ये नहीं है कि वो सब्जेक्ट मैंने नहीं पढ़ा, इसका मतलब ये नहीं है कि मुझे पढ़ाना नहीं आता, पर नहीं, मेरी एक्सपर्टीज किसमें है, अकाउंट्स में, और जिसके अंदर मुझे पढ़ाते हुए चौदह से पंद्रह साल हो गए, पर मैं अभी ये नहीं कहता कि मुझे संपूर्ण अकाउंट्स का ज्ञान है, हर साल कुछ ना कुछ सीखता रहता हूँ। तो इसलिए आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाए और इस कोर्स को परचेस करके अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएं। इसी के बाद हम लोग बढ़ते हैं आगे हमारे नेक्स्ट प्रश्न की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यूएशन किस पे किया जाता है। ऐसा क्वेश्चन जब भी एग्जाम में आएगा डायरेक्ट आपको ऑप्शन देखना है कि क्लोजिंग स्टॉक का जो मूल्यांकन होता है वो लागत मूल्य और बाजार मूल्य दोनों में से कम पर किया जाता है। और ये किसने बताया, ऐसा किसमें लिखा हुआ है, convention of conservative concept. Convention of conservative concept का मतलब होता है रूढ़िवादिता की अवधारणा। तो रूढ़िवादिता की अवधारणा के अनुसार अंतिम स्कंद का मूल्यांकन लागत मूल्य और बाजार मूल्य दोनों में से कम पे किया जाएगा। तो ऑप्शन ए लागत गलत हो जाएगा, ऑप्शन बी, ऑप्शन सी पे आ जाए आप। ऑप्शन सी क्या होगा, ऑप्शन सी नहीं, ऑप्शन डी कि ना कॉस्ट और net realisable value whichever is less. यहाँ पे नेट रियलाइजेबल वैल्यू बोले तो मार्केट वैल्यू होती है। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा कि closing stock is value cost और नेट रियलाइजेबल वैल्यू मतलब market value whichever is less because of, इसका मूल्यांकन लागत मूल्य और बाजार मूल्य दोनों में से कम होगा। क्या कारण है, किसने लिखा है ये, किस प्रिंसिपल की बात है ये, प्रूडेंस प्रिंसिपल बोल दो, कन्वेंशन ऑफ कंजर्वेटिव कॉन्सेप्ट बोल दो, विवेक की अवधारणा बोल दो या रूढ़िवादिता की अवधारणा बोल दो, एक ही बात है। तो यहाँ पे आ जाएगा कन्वेंशन ऑफ कंजर्वेटिव या प्रूडेंस, तो प्रूडेंस हमारा बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन सी पे आपको लगाना है लॉक। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा कि क्लोजिंग स्टॉक अगर आपको ट्रायल बैलेंस के बाहर गिवन है, गाइस कोई भी आइटम अगर अपने को ट्रायल बैलेंस के बाहर गिवन होता है ना तो पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में दो जगह आता है। अगर हम बात करें क्लोजिंग स्टॉक की तो ये ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर भी आएगा और साथ में बैलेंस शीट की असेट साइड में भी आएगा, क्योंकि ये आउटसाइड द ट्रायल बैलेंस अपने को गिवन है। तो अपन इसको ट्रेडिंग में भी दिखाएंगे और बैलेंस शीट के अंदर भी दिखाएंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आपको ट्रायल बैलेंस गिवन है बच्चों, क्या गिवन है आपको, ट्रायल बैलेंस गिवन है। अगर आप क्वेश्चन में देखेंगे तो सेल्स आपको एक लाख रुपए की गिवन है बच्चों, सेल्स आपको बोलो बच्चों कितने गिवन है, एक लाख की गिवन है। परचेज आपको सिक्सटी थाउजेंड गिवन है, वेजेस अपने को ट्वेंटी वन थाउजेंड गिवन है, क्लोजिंग स्टॉक आपको तीन हजार रुपए मोर देन ओपनिंग स्टॉक, मतलब जो क्लोजिंग स्टॉक है ना वो तीन हजार रुपए ज्यादा है ओपनिंग स्टॉक से। उसके बाद में one third of the wages was charged to cost of goods sold in the trading account. Okay, मतलब वेजेस का वन थर्ड ही अपने को ट्रेडिंग अकाउंट के लिए चार्ज करना है। आप लोगों से पूछा है ग्रॉस प्रॉफिट बताएं, बता देंगे ग्रॉस प्रॉफिट इसमें क्या बड़ी बात है।
देखो बच्चों ये रहा अपना ट्रेडिंग अकाउंट का फॉर्मेट। सेल्स आपको एक लाख रुपए गिवन है, तो आप यहाँ पे आंख बंद करके एक लाख को कर दो क्रेडिट। उसके बाद में following information is extract from the trial balance. Okay, purchase कितना गिवन है जी? सर परचेज अपने को साठ हजार रुपए गिवन है, लिख दो साठ हजार। वेजेस ट्वेंटी वन है, पर अपने को कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में वन थर्ड ही मानना है, तो वन थर्ड का मतलब ट्वेंटी वन थाउजेंड का वन थर्ड निकालना है। तो अगर आप ट्वेंटी वन थाउजेंड का वन थर्ड निकालोगे तो ये अपने पास में सात हजार रुपये आएगा, तो वेजेस अपने को सेवन थाउजेंड ही लेना है। उसके बाद उसके बाद क्या लिखा हुआ है सर, क्लोजिंग स्टॉक जो है वो तीन हजार रुपये ज्यादा है ओपनिंग स्टॉक से, ठीक है। और ओपनिंग स्टॉक क्वेश्चन में दे रखा है क्या? क्या अपने को ओपनिंग स्टॉक क्वेश्चन के अंदर दे रखा है क्या? नहीं दे रखा है। चलो अब एक काम करते हैं, मेरी बात सुनो, बहुत ध्यान से समझना, बहुत ध्यान से, ठीक है बच्चों। सबसे पहले अपन एक काम करते हैं, सबसे पहले मैं आपको ना कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकाल के बताता हूँ, ठीक है ना। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड का फॉर्मूला क्या होता है, देखो इस क्वेश्चन को ऐसे करेंगे, जो भी अपना ओपनिंग स्टॉक है इसमें प्लस कर देंगे अपन नेट परचेस, साथ में प्लस कर देंगे अपन डायरेक्ट एक्सपेंस और माइनस कर देंगे अपन क्लोजिंग स्टॉक। बोलो इतना आपको समझ में आया? इसको मैं ऐसे लिखना चाहूंगा, कैसे? ये तो होता है स्टैंडर्ड फॉर्मूला। इसको मैं ऐसे लिखूंगा, पहले लिखूंगा नेट परचेस, उसके बाद प्लस करूंगा डायरेक्ट एक्सपेंस, उसके बाद प्लस करूंगा ओपनिंग स्टॉक और उसके बाद में माइनस करूंगा क्लोजिंग स्टॉक। तो मेरा काम बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है। चलो बताओ बच्चों नेट परचेस कितना है जी? सर नेट परचेस देखेंगे तो सिक्सटी थाउजेंड रुपीज की नेट परचेस है, बहुत बढ़िया। चलिए डायरेक्ट एक्सपेंस बोलो, ट्वेंटी वन थाउजेंड आपका वेजेस है और आपको लिखा हुआ है कि ना वन थर्ड ही अपने को कंसिडर करना है, तो वन थर्ड कंसिडर करना है मतलब अपने को सात हजार ही लेना है। अब आप बताओ कौन किससे ज्यादा है? क्लोजिंग स्टॉक तीन हजार ज्यादा है ओपनिंग स्टॉक से, मतलब क्लोजिंग स्टॉक ज्यादा है ओपनिंग से, समझ गया? मतलब ये ज्यादा है ओपनिंग से, तो इसका मतलब ये मान के चलो आप तीन हजार रुपए नेगेटिव हो जाएगा। अरे तीन हजार रुपए तो नेगेटिव हो गया ना भाई, अगर क्लोजिंग स्टॉक ज्यादा होगा ओपनिंग से, मतलब ओपनिंग स्टॉक कम है क्लोजिंग स्टॉक ज्यादा है, दोनों का अंतर निकालोगे तो तीन हजार रुपए नेगेटिव आएगा, ठीक है। तो अब एक काम करते हैं, यहाँ पे देखिए अगर आप तो सिक्सटी और सेवन थाउजेंड में से थ्री माइनस कर दो आप, तो अगर अपन सिक्सटी सेवन में से तीन हजार रुपए माइनस कर भी देंगे तो अपने पास में ना गाइस सिक्सटी फोर थाउजेंड आएगा और ये चौसठ हजार रुपए अपना है ना कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कहलाएगा। क्या कहलाएगा? Cost of goods sold. अब आपको निकालना है ग्रॉस प्रॉफिट, तो अगर आपको ग्रॉस प्रॉफिट निकालना है तो उसका फॉर्मूला है कि जो भी नेट सेल्स होगी इसमें से माइनस कर दो आप cost of goods sold. Okay, चलिए बताओ बच्चों नेट सेल्स कितनी है दोस्तों? सर नेट सेल्स अपने को एक लाख रुपए गिवन है, उसके बाद में कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कितना है जी? Sir cost of goods sold sixty four thousand given है, तो अपने पास में ग्रॉस प्रॉफिट कितना आ जाएगा? थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज अपने पास ग्रॉस प्रॉफिट आएगा और ये हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ऑप्शन सी पे आप लगा दीजिएगा ताला। बहुत प्यारा क्वेश्चन था, बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, लेवल का क्वेश्चन था गाइस। 36,000 हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन के अंदर। अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, प्रीपेड एक्सपेंस अगर आपको ट्रायल बैलेंस के अंदर गिवन है, prepaid expense guys, prepaid expense अगर आपको कहा गिवन है दोस्तों ट्रायल बैलेंस के अंदर, तो अपन इसको कहाँ दिखाएंगे? आपसे पूछा दोस्तों आप इसको कहाँ दिखाओगे, तो ट्रायल बैलेंस के अंदर अगर अपने को कोई आइटम दे रखा होता है तो वो पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अंतिम खातों में एक ही जगह आएगा, समझ रहे हो? तो बताओ प्रीपेड एक्सपेंस अपने लिए असेट है, प्रीपेड एक्सपेंस हमारे लिए असेट है, तो अपन इसको बैलेंस शीट की असेट साइड में दिखाएंगे और कहीं नहीं दिखाएंगे, क्योंकि ये आपको ट्रायल बैलेंस के अंदर गिवन है। तो आपको इसका आंसर देना है ऑप्शन डी। ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा, ऑप्शन डी पे चले जाए बैलेंस शीट। नेक्स्ट, अब आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, सभी लोग सामने देखेंगे। अगला प्रश्न क्या है, in the trial balance sundry debtor are show rupees two lakh twenty five, मतलब आपको देनदार जो गिवन है, डेटर्स जो आपको गिवन है वो दो लाख पच्चीस हजार रुपए गिवन है। डेटर्स आपको बोलो कितना गिवन है जी सर, डेटर्स हमको टू लाख ट्वेंटी फाइव गिवन है ट्रायल बैलेंस के अंदर। साथ में बैड डेप्ट अपने को ट्वेंटी फाइव थाउजेंड गिवन है। प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेप्ट आपको पांच हजार रुपए गिवन है, समझे। पांच परसेंट अपने को प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेप्ट मेंटेन रखना है और दो परसेंट अपने को डिस्काउंट ऑन डेटर रखना है। आपसे डिस्काउंट ऑन डेटर की अमाउंट पूछिए, आपसे पूछिए provision for discount on debtor कितना अमाउंट होगा, डिस्काउंट ऑन डेटर के लिए कितना प्रोविजन बनाना है ये पूछा है। चलिए सबसे पहले अपन एक काम करते हैं, मैं सबसे पहले प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट निकालूंगा, ठीक है। मुझे बताओ डेटर्स कितने हैं सर, डेटर तो अपने दो लाख पच्चीस हजार रुपए के, ठीक है साहब, बहुत अच्छी बात है। इसमें से बैड डेप्ट ट्रायल बैलेंस में सन्ड्री डेटर आपको दो पच्चीस गिवन है और बैड डेप्ट पच्चीस हजार गिवन है और प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट भी अपने को पांच हजार रुपए गिवन है। बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है। आपको two lakh twenty five thousand का डायरेक्ट पांच परसेंट कर दो, क्योंकि बैड डेप्ट तो माइनस नहीं होगी। अपन तो मानते हैं कि अपने को पब्लिक से कितने मांगने, दो लाख पच्चीस हजार रुपए मांगने हैं और इसका कर दीजिए पांच प्रतिशत, तो दो लाख पच्चीस हजार का पांच परसेंट करोगे तो ग्यारह हजार दो सौ पचास रुपए आएगा। बोलो ये समझ में आ गया। अब अपने को निकालना है provision for discount on debtor. तो देखो डेटर अपने two lakh twenty five thousand के थे, इसमें से अपने को ना ग्यारह हजार दो सौ पचास रुपए के डाउटफुल है, है तो बताओ टू लाख ट्वेंटी फाइव में से आप माइनस कर दो, टू लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में से ग्यारह हजार दो सौ पचास माइनस कर दो, टू लाख ट्वेंटी फाइव में से अगर मैं ग्यारह हजार दो सौ पचास माइनस करूंगा तो दो लाख तेरह हजार सात सौ पचास बच्चों, ये two lakh thirteen thousand seven fifty आएगा। इस पर अपने को कितना प्रतिशत डिस्काउंट देना है जी, दो परसेंट, अपने को दो परसेंट का डिस्काउंट देना है, तो टू प्रतिशत का डिस्काउंट देना है तो two lakh thirteen seven fifty का टू परसेंट कर लो आप। तो अगर अपन टू परसेंट करेंगे तो four thousand two hundred seventy five आएगा, तो ये चार हजार दो सौ पिचहत्तर रुपये आएगा और ये हमारा बिल्कुल सही आंसर होगा। ऑप्शन डी पे लॉक लगाना है। सर आपने बैड डेट माइनस क्यों नहीं किया, ट्रायल बैलेंस के अंदर है। जो ट्रायल बैलेंस के अंदर है इसका मतलब वो ऑलरेडी एडजस्टेड है, अगर वो ऑलरेडी एडजस्टेड है तो माइनस करने की आवश्यकता नहीं है, समझे आप।
डिस्काउंट ऑन डेटर निकाला जाता है किन डेटर पे, जो गुड होते हैं, जो अच्छे होते हैं, और डाउटफुल डेप्ट अपन किस पे बनाते हैं, जो डाउटफुल होते हैं। समझ रहे हो, दोनों में बहुत बड़ा अंतर है। अगला प्रश्न दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा कि ग्रॉस प्रॉफिट पचास हजार, सैलरी आपको फिफ्टी एट हंड्रेड गिवन है, रेंट पेड आपको सिक्स थाउजेंड रुपीज गिवन है, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेप्ट आपको दो हजार रुपए गिवन है, पुराना वाला, पुराना वाला दो हजार रुपए गिवन है, कमीशन आपको गिवन है चार हजार रुपए, कमीशन आपको कितना गिवन है जी, चार हजार रुपए का कमीशन गिवन है। नेट प्रॉफिट आप लोगों से पूछा है, तो अगर आप लोगों से नेट प्रॉफिट पूछा है दोस्तों तो इसके लिए अपने को बनाना पड़ेगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। हम इसके लिए गाइस बोलो कौन सा खाता बनाएंगे, सर हमको इसके लिए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट अपने को प्रिपेयर करना है। बताओ बच्चों ग्रॉस प्रॉफिट कितना है, सर ग्रॉस प्रॉफिट तो अपने को पचास हजार रुपए गिवन है, तो ये पीएनएल अकाउंट के क्रेडिट में फिफ्टी थाउजेंड लिखना, साथ में सैलरी आपको फिफ्टी एट हंड्रेड गिवन है, तो यहां पर अपने को लिखनी है सैलरी जो कि मान के चलिए अट्ठावन सौ रुपए। उसके बाद में रेंट अपन ने जो पे किया, तो बताओ ये भी अपने लिए एक्सपेंस हुआ, रेंट अपन ने कितना पे किया जी, छह हजार रुपए का पे किया। प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट दो हजार रुपए पुराना वाला, तो बेटा प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट तो अपनी लाइबिलिटी हो गई, समझ रहे हो, ये पीएनएल में नहीं आएगा। कमीशन आपको मिला है चार हजार, तो आपको अगर कमीशन मिल गया चार हजार तो यहाँ चार हजार लिख दो। क्वेश्चन होता है आपका समाप्त। पचास और चार जब जब जुड़े हैं चौपन हजार रुपए आता है, तो ये फिफ्टी फोर थाउजेंड रुपीज की टोटल हो गई। फिफ्टी फोर में से अगर आप माइनस करोगे ग्यारह हजार आठ सौ, तो अगर अपन फिफ्टी फोर थाउजेंड में से मैं ग्यारह हजार आठ सौ माइनस करूंगा तो forty two thousand two hundred rupees आएगा, और ये जो forty two thousand two hundred rupees आएगा ना, ये अपना नेट प्रॉफिट कहलाएगा। तो हमारा ऑप्शन ए बिल्कुल सही उत्तर है, forty two thousand two hundred rupees अपना नेट प्रॉफिट माना जाएगा। समझे आप? नेक्स्ट प्रश्न, Income receive in advance. Guys क्या लिखा हुआ है, इनकम अगर अपने को एडवांस में रिसीव हुई है और ये गिवन है ट्रायल बैलेंस के अंदर, मतलब if given in the trial balance, अगर आपको इनकम एडवांस में मिल गई है और अगर आपको वो ट्रायल बैलेंस के अंदर गिवन है तो बताओ फाइनल अकाउंट में कितनी जगह दिखाओगे? तो सर हम इसको फाइनल अकाउंट में एक जगह दिखाएंगे। क्यों? क्योंकि इनकम रिसीव इन एडवांस हमारे लिए लाइबिलिटी है और अपन इसको बैलेंस शीट की लाइबिलिटी में दिखाएंगे। तो यहां पर इसका जो आंसर होगा वो होगा option D, balance sheet in the liability side. Liability side में दिखाया जाएगा बैलेंस शीट के अंदर। Next question, income receive in advance. Income receive in advance is deducted from the income because of. Income जो भी अपने को एडवांस में मिलती है उसे इनकम में से माइनस कर देते हैं। क्यों माइनस कर देते हैं? रीजन नंबर वन, क्योंकि रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन कंसेप्ट लगा रहे हो, एक्रूअल कॉन्सेप्ट लगा रहे हो, मैचिंग कॉन्सेप्ट लगा रहे हो या प्रूडेंस कॉन्सेप्ट लगा रहे हो, कौन सा कॉन्सेप्ट लगा रहे हो आप? तो सर हम यहाँ पे कॉन्सेप्ट लगा रहे हैं अक्रूअल। अक्रूअल कॉन्सेप्ट ये बोलता है कि अगर आपको किसी साल का सही लाभ हानि ज्ञात करना है तो आप उसी साल की इनकम को इनकम माने, और उसी साल के एक्सपेंस को एक्सपेंस माने, और उसके लिए अगर आपको नेसेसरी एडजस्टमेंट करना है तो करे। तो यहां पर हमारा ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट, एक अप्रैल 2019 का बैलेंस है 1250, बैड डेप्ट आपको गिवन है 300 रुपए, हमें प्रोविजन बनाना है 5%, डेटर आपको गिवन है 10,000। आपसे पूछा जा रहा है कि बताओ कितना अमाउंट पीएनएल में ट्रांसफर करेंगे, कितने अमाउंट का प्रोविजन बनाएंगे, यह आप लोगों से पूछा है। चलिए तो अपन है ना एक काम करेंगे, provision for doubtful debts account मैं आपको बना के बताता हूं। ये रहा हमारा provision for doubtful debt account. बताओ प्रोविजन का बैलेंस कितना है साहब? सर ये 1250 रुपए का बैलेंस है, ये अपनी लाइबिलिटी होती है और लाइबिलिटी का बैलेंस होता है क्रेडिट, तो अपन ने लिख दिया क्रेडिट में 1250 रुपए। उसके बाद बैड डेप्ट है तो बैड डेप्ट से प्रोविजन कम होंगे तो 300 रुपए अपन ने डेबिट कर दिए। अब आपको bad debt during the year given है, अपने को जो बैड डेप्ट गिवन है वो ड्यूरिंग द ईयर गिवन है दोस्तों। ओके चलिए अब बताओ डेटर तुम कितने के थे? 10,000, इसमें से कितना डूब गया? 300 रुपए। बोलो कितना बचा? 9,700। 9,700 का बोलो कितना परसेंट अपने को प्रोविजन बनाना है? सर 9,700 का 5% बनाना है। वापस सुनो, डेटर कितने के थे? 10,000, कितना रुपया डूब गया? 300 रुपए। बोलो कितने रुपए बच गए? 9,700। 9,700 का कितना परसेंट अपने को प्रोविजन बनाना है? 5% बनाना है, बनाओ। तो 9700 का 5% मेंटेन करना है। तो बच्चों 9700 का 5% अगर मेंटेन करेंगे तो 485 रुपीज आएगा तकरीबन, क्योंकि प्रो, तो provision for doubtful debt credited to PNL account. अच्छा तो ये कितना जाएगा? 485, चार सौ पिचासी रुपए का आएगा नया प्रोविजन। तो ये देखो नया प्रोविजन तो चार सौ पिचासी का ही रखना है। अब बताओ 1250 पहले से पड़ा था, 1250 में से 300 तो उपयोग में आ गया, बचा कितना? 950 रुपए। 950 में से बच्चों जब जब चार सौ पिचासी रुपए जाते हैं तो कितना बचता है, ये आप लोगों से पूछा जा रहा है। तो 1250 में से आप माइनस कर देंगे चार सौ पिचासी और फिर माइनस कर देंगे तीन सौ रुपए, तो अपने पास में आएगा चार सौ पैंसठ रुपए, फोर हंड्रेड सिक्सटी फाइव रुपीज आएगा। अपने पास कितना आएगा? 465। एक मिनट ना, अगर अपन 1250 में से अगर अपन 300 और चार सौ पिचासी माइनस कर देंगे तो चार सौ पैंसठ आएगा, जबकि चार सौ पैंसठ है ना यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे अपन है ना ये तीन सौ रुपए की बैड डेप्ट को ट्रायल बैलेंस के अंदर का ही मानते हैं, ठीक है। तो ट्रायल बैलेंस के अंदर का मानोगे तो आप तो मानो दस हजार का पांच प्रतिशत कितना रुपया हो गया, पांच सौ रुपए का प्रोविजन अपने को मेंटेन रखना है। और अगर अपने को पाँच सौ रुपए का प्रोविजन मेंटेन रखना भी है तो देखो 1250 में से अगर अपन 800 रुपए माइनस कर भी देंगे तो अपने पास में 450 रुपए आएगा और ये 450 रुपए अपने को क्रेडिट करना पड़ेगा। ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। पहले और अभी में फर्क क्यों आया? क्योंकि मैंने पाँच सौ रुपए माइनस कर दिए थे ये मान के, क्योंकि ये पाँच सौ रुपए के बैड डेट आपको outside the trial balance given है, ये पाँच सौ रुपए के बैड डेट आपको ट्रायल बैलेंस के बाहर गिवन है, ये मान लिया था, समझ रहे मेरी बात? पर लेकिन ये वो माना अपने को आंसर नजर नहीं आया, तो अब अपन ये मान लेंगे कि जो पांच जो बैड डेप्ट है वो आपको ट्रायल बैलेंस के अंदर गिवन है, तो ट्रायल बैलेंस के अंदर गिवन है तो यहां से माइनस क्यों होगी, यहां से माइनस बिल्कुल भी नहीं होगी, ठीक है। चलिए बच्चों, अब आपके लिए दो क्वेश्चन होमवर्क है। क्वेश्चन नंबर 19 आपके लिए होमवर्क, क्वेश्चन नंबर 20 आपके लिए होमवर्क, और लास्ट में जाते जाते मैं आपको यही बोलना चाहूंगा, फीस स्ट्रक्चर आपके पास में अवेलेबल है, कोई भी कोर्स परचेस कर लो, टू ट्रिपल नाइन का कोर्स है, वन फोर डबल नाइन में आपको अभी इसी वक्त मिल रहा है। विश्वास करें, आज ही अपना कोर्स परचेस करें। अगर आपके अंदर है जोश सरकारी नौकरी पाने का, तो rpsc adda की संपूर्ण टीम में है जुनून आपको सरकारी नौकरी दिलाने का। तो लास्ट में जाते जाते दो पंक्तियां बोलकर मैं आपको जाना चाहूंगा कि जिंदा वही है जिसके हौसले, जिसके हौसलों के तरकस में कोशिशों की तीर बची है। जिंदा वही है जिसके हौसलों के तरकस में कोशिशों की तीर बची है। Thank you so much guys for watching this class, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं हम वापस से फुल जोश और एनर्जी के साथ हमारी नेक्स्ट लाइव क्लास के अंदर। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद, बाय।